नमस्कार दोस्तों मैं गउरा पांडे आपके अपने ओलाइन संसाट आई वे था लोग मैं आपका स्वागत करता हूँ आज़ा करता हूँ कि आप स्वस्त होंगे जहां भी होंगे शुरक्षित होंगी और अपनी सिहत का ध्यार होंगे सुमार की सुबा के साथ फिर से उस प् बाणने लिए ठीक है हम नहीं करते तरे एंज्वा इंजॉयमेंट में आजाए है पढ़ाई का पैटर्न होता हुटाए हमें और ग्यासで π précis है leftover हो गन Aunty अब्लत में आजिए यह तो मैंने से अदिक हम एक सब्कुते कर दोब वहां हुआच हम ुल्युत को तीन आमों इसे को ये वो इंसान करा जो खुद पूरी नहीं करता है 8 गंटा गूमिये फिर ये जिम जाएए खाना पिना बनाईए बरतन दोईए मिलाईए चर्टिंग करिए 8 गंटा पढ़ाई करिए कोचिंग को इंकल्यूड करके कोचिंग को इंकल्यूड करके आप पढ़ाई करिए जिसे 5 गंटे, 6 गंटे 7 गंटे कोचिंग हो रही है तो आप उसमें 1 गंटे को रिवाइस करिए चीजों को नया मत पढ़िए रिवाइस करते रहिए ठीक है और इस 8 को आप अपने हिसाब से डिवाइड कर लीजिए हभी भी याद रखिएगा मैंने प्रॉमिस किया था लेकिन में लाश्ट क्लास में नहीं बता पाया प्रॉमिस ये किया था लेकिए हमेशा लिखने वाला जो काम है लिखने वाला काम यह रात के खाने के बाद करिए रात के खाने के बाद ठीक और पढ़ने वाला जो काम है वो रात के खाने के पहले है क्योंकि रात में खाने के बाइज जब आप पढ़ने बैठते हैं तो आपका दिमाग एक saturated mode में rest mode में चला जाता है और फिर क्या होता है कि आपको नीद आती है पर जब हमारा अंग देशी अगर रात में हमें chat करना है जैसे आप लोग करते होंगे सुबा का चार बज जाता होगा नीद नहीं आती है पर वहीं पढ़ने बैठी है तो नीद आती है रात में जब आप लिखने वाला काम करते हैं मैथ हो गया, रिज्डिंग हो गया, प्रैक्टिस हो गया कुछ भी अगर आप कर रहे हैं जिसमें आप अपनी बॉड़ी के और्गन्स को हिलाड उला रहे हैं तो आपको नीद नहीं आएगी इससे रात में आपके पढ़ने का टाइम इंक्रीज हो जाएगा और जो सिर्फ याद करने वाली चीज़ें या पढ़ने वाली चीज़ें उनको आप राते खाने के पहले कर लिजी इससे भी बड़ी बात एक कुछल विद्यार्धी के जीवन में ठीक हैं, उसके खाने का टाइम उसके पढ़ाई के टाइम को डिसाइड करता है बहुत लोग क्या करते हैं, कि रात में साड़े ग्यारा बारा बजे खाना करते हैं न वो इधर के रह जाते हैं, न उधर के रह जाते हैं, रात का खाना कितना भी लेट करिए नौ से दस के बीच में अगर और खीच रहा है तो दस से साड़े दस के बीच में कर लीजिए नौ से दस के बीच में कितना टाइम रगेगा अगर मालीजे उसकी साधी नहीं हुई है जो मतलब एक बैसलर लाइब कर रहें बाकि जो पिचारे ग्रहस्त जीवन वितीत कर रहें जिनकी साधी हो गई है उन्हें तो काफी बारण होता है 15-20 मिठ आदे घंटे खाना बनाने में आदे घंटे बार्तन साफ करने में गंधहुरा मत रही बहुत लोग अब जो जा रहे होंगे ना होली में घर जो घए होंगे बहुत लोग क्या क्योंगे ना अज वह मुर्गा सुरुका पड़ी पूछ उस लीजिए, आपका टाइम वहीं से मैनेज होना स्टार्ट हो जाता है, जब आप टाइम को मैनेज करें और जो सब्जेक्ट आपको नहीं समझ में आ रहा है, वो कोचिंग पीरिड में खुब पढ़िए, ताकि उससे जुड़े हुए सवाल, उससे जुड़ी हुई बाते आप अपने अध्यापक अपने टीचर से पूछ सकते हैं, कहीं भी आप पढ़ रहे हों, और जो चीज आती है उसको आप पॉलिश करते रही हैं, क्योंकि जीवन में कोई चीज कठिन नहीं है, सिर्फ हमारी सोच ही चीजों को कठिन और हमारी सोच ही चीजों को आसान बनाती है, ये हमारे उपर डिपेंड करता है, कि हम किस लेबल का सोचते हैं, हम किस हद तक सोचते हैं, और हमारी सोच के लिए क्या कठिन है, क्या असान है ठीक, चलिए कुछ और भी बातें धीरे धीरे बताते रहेंगे पढ़ाई करने के टेक्टेस, खाना खाने का समय, खाना क्या विद्यार्थे को खाना क्या खाना चाहिए, तमाम चीज़ें आपको हम बताते रहेंगे देखिए, हडपा सब्विता के नगरी सब्विता चालू किया था मैंने, जिसमें बताया थे उनके मकान अब आते हैं उनकी सलकों के बारे में एकदम दिमाग से टेंसन हटा दी हडपा सब्वेता की सलके एक दूसरे को समकोण पर काटती थी सलके जो थी वो समकोण पर काटती थी और सलके जो थी वो कच्ची इटों की बनी होती थी किसी बनी होती थी कच्ची इटों की इसमें कोई नई बात नहीं है जो भी चौरहा होता है जितने भी चौरहा होते हैं वो एक दूसरे को 90 डिगरी कोड़ पर ही काड़ते हैं चौरहा कभी 120 डिगरी पर या 60 डिगरी पर या 360 डिगरी पर नहीं काड़ता हाँ बरहत्य हमरे इलहाबाद में पंच राहा भी है यहां मजार चवरा ही यह पंच राह पाच राह है हाई यह घच भुच घच इवहाँ सब ज़्यादा एक्सिडेंट होता है तो हडपा सभिता की सडके एक दूसरे को समकोन पर काड़ती थी जोगी कच्ची इटों की बनी ह होती थी हडपा सभिता के जो मकान है वह सडक के किनारे बने होते थे और मकान जो थे वह पकीटों कईसे जाएगा वही मकान अगर सड़क के बीच में बन गया तो गाड़ी ओड़ी कैसे जाएगी इसलिए मकान जो है वो सड़क के किनारे बने होते थे जो की पकीटों के बने होते थे इन लाइनों को सुनते जाएगा ध्यान से बस इनके कहा एक खास बात थी इनके जो मुख्य खिड़ की दर्वाजे थे, मकानों के जो मुख्य खिड़ की दर्वाजे, मुख्य सड़क की तरफ ना खुलकर, गली की तरफ खुलते थे, अब मकानों के मुख्य खिड़ की दर्वाजे, मुख्य सड़क की तरफ ना खुलकर, गली की तरफ खुलते थे, ऐसा क्यूं होता था? ऐसा इसलिए होता था, हम आप लोग कहेंगे कि सर, चोरी से बचने के लिए, ठीक है, सर, तमाम चीज़ें आपके दिमाग में चल रही होंगे, और बहुत तों के दिमाग में सटी का अंसर भी चल रहा होगा, सडकें के सीटों की है, कच्ची इटों की, सडक पर धूल धक्कर होगा की नहीं, बचपन में गाउम धूर उड़ाए है, जब बचपन में गाउम हम लोग चलते थे, और खुब धूल लेता था, खुब उड़ाते थे, खुब, ऐसे करके, या तो जिसके आज के सहरों में देख लीजिए, मकान के मुख खिलकी दरवाजे, मुख सडक की तरफ रहते हैं, दिन भर में दस बार ज़ारू लगा होगा, माटी घुच जाते हैं, क्योंकि सडक पर जब वाहन चलता है, लोग चलते हैं, तो प्रदूशन होता है, और यहा कर सकते हैं, यहां से ठीक है, घर को प्रदूशन मुक्त रखने के लिए, प्रदूशन मुक्त, ए, लिखा चला जा, रखने के लिए, खिलकी दरवाजे, मुख सडक की तरफ ना खुलकर, गली की तरफ खुलते थे, अब यह चो सबसे बड़ी दो भी था, हमारे कहां भी गल गलिया होती है, गलिया तेरी गलिया, मुझको भावे तेरी गलिया, ठीक, और हमारे गाओं में भी गलिया होती है, अचली हमारे गाओं में कोलिया होता है, क्या होता है, कोलिया, कोलिया जानते हैं, घर के पीछे होता है, रात में आई स्पाइस केलते हैं, ठीक है, बहुत तो देखिए, जो इनकी गलियां थी, वो किस प्रकार होंगी, हमारे कहां के मुझ के खड़की दरवाजे, तो दुवार की तरफ खुलते हैं, दरवाजे, मतलब में रोट की तरफ, इनके समय गली की तरफ, तो लॉजिक सी बात है, पहनी चीज समझे, एकदम ध्यान समझेगा सडक के किनारे क्या बने हैं, मकान बने हैं, तो सडक के किनारे मकान बने हैं, ठिक, तो गली जो है, वो सडक के समनांतर जाएगी की नहीं जाएगी, भाई, मकानों के मुझ के खड़की दरवाजे खुलने के लिए, गली को सडक के समनांतर जाना होगा की नहीं जाना होगा, जब गली समनांतर जाएगी तो जो गली होगी वो पहली बात तो क्या होगी लंबी होगी लंबी होगी समनांतर जा रही है सड़क के और मुक खड़ की दरवाजे मुक सड़क की तरफ ना खुल कर गली की तरफ खुल रहे हैं तो गली को इतना चौड़ा रहना पड़ेगा कि मुख खिड़ की दरवाजे खुल सके, यही कारण है, गली लंबी के साथ साथ क्या होगी, वो क्या होगी, चौड़ी होगी, ठीक, इसके सोड़े नहीं ले लेजे, हटाओं दो सिकन के लिए, मतलब कि हड़पा सब्वेता की स स्कॉयर का, तो वो जब ऐसे ऐसे आप लाइन खीशते जाएंगे, ठीक, ऐसे ऐसे लाइन खीशते जाएंगे, तो वो एक चेस का रूपी ले लेगा, इसी को ग्रिट सिस्टम कहा जाता है, ठीक, उत्ता ज्यादा वो डीपली नहीं पढ़ना है, वो किताब उनको बेचना ह अधारी थी, जैसे पूछ लिया जाता है एकजाम में कि हडपा सब्वेता की सडकें किस पद्दती पे आधारी थी, तो हडपा सब्वेता की सडकें ग्रिड पद्दती पे आधारी थी, ठीक, तो यहाँ पर पूरा निसकर्शी ये निकलता है, कि हडपा सब्वेता की सडके दूसरे को समकोण पर कारती थी जो कि कच्ची इटोंगी बनी होती थी और हडप्यश अभिता के मकान सड़क के किनारे बने होते थे जो कि पक्ची इटोंगे बने होते थे और घर को प्रदूशन मुक्त रखने के लिए मुक्ष खिड़ की दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ ना खुल कर कहां खुलते थे? गली की तरफ खुलते थे और यही कारण है कि हडपा सभिता की गलीयां लंबी और चौणी होती थी लेक्ति बाद समझ में आ गई? चल्ड़ अब देखते हैं कि हडपा सभिता की मकान अब देखिए मकान है ये सब तूट गए है ना भाई? जमीन के नीची है तूट गए है वो आप गएंगे सब में खिड़की नहीं दिख रहा है हमको देखना है कि सिरु का कर देखबा थो? कि कर देखबा भाईया? कितना जनक देखबा? सड़के देखिए समकोन पर काट रही है कि नहीं काट रही है? ठिक, मकान बने है सब लगके किनारे और ये पीछे गलिया है ये देखिए, मुक्य खिड़की दरवाजों का रास्ता इनके देखिए पीछे की तरफ है, ये देखिए आगे उची-उची बांदरी है दिमाग बाइट गे है? ये ऐसे ही बनता था अब आते हैं अब आते हैं कि हडपा सभिता की मकान किस प्रकार होते हैं घर में मुख्यद्वार होता था मुख्यद्वार के बांद आंगन होते थे आंगन के चारो तरफ कमरे होते थे अभावनी प्रतेक घर में सोचा मैं और अभुषत में तर्डवनी कर लेते हैं तमाम लोग लोग इतना तंस न देनें न लेने का है गाव में है गौप में घर है गाव में फूराना जमाने का नय जमाने आज सहर और बढ़िए आजकल गावोच बहुत है जुल्प हैं इधार से कर हमारे बरवाई नाहिने ना मुग कटि इधर से बाल कट इधर गउन पहुंचे गऊंप अऩर मतलब को गउन जाते हैं हमारे नकां लडगा बाइक से हता बड़ा लडगया मतलब का गयता है कि अब यूव अंडा से निकले भी नहीं है अगर बाइक चलावाथ है अगर उनका लेटा दीजे बाइक के समाना अंतर तो बाइक से छोटी हाइट होगे उनके बाइक लेग फुर फुर उड़ते रहते हैं गाव में जो पुराने घर होते थे उसमें कैसे बनते थे उनिवी को ध्यां रखिएगा, अगर आपका है तो बहुत अच्छा, नहीं है तो किसी किसी दूसरे घर में चले जाईएगा ठीक है वैसे भी मन करता है और जो कभी गाउ जिसका गाउ नहीं है जो कभी गाउ में रहे नहीं है कुछ कहूंगा नहीं उन्होंने अपने जीवन के उस अमूल खुसी को छोड़ दी अमूल बूध नहीं है अमूल बटर उन्हों अमूल ले कह रहा हूँ दूसरे बगी इमाम तोड़े के तुसरे घरिम नून रोटी चाय खाई के लाइब भुजवाई के दूसरे खिया स्पुदीने अलेग पिसवाई खाना आइस पास खेलना गुच्चावल खेलना किर्केट खेलना उन मज़ा गाउं का है सहर में पो मॉम या ब्रो कमान लेट्स आई हमा बलाद हम नखिलागम जाता है कमउन प्रेटली वा गेदा फेक गेदा फेक ब्रेटली वा वह मज़ा यहां नहीं मिलता है गाह में जो घर होते हैं यहां पर एक मुख्य द्वार होता है क्योंकि आज की डिट में इंसान पैसे दिखावे और इन तमाम चीज़ों के से पीछे मरकर कुछ ले नहीं जाएगा किया लेकर आया था किया लेकर जाएगा जो तेरा गज्यान और संबंध और सम्मान है वही तो बचा के चला जिए बहुत बढ़ी बात है तो घर में मुख्यद्वार होता था गाव में जो मुख्यद्वार होता था जिसको हम केमार कहते थे केमार लकडी का बड़ा-बड़ा होता था पीछे से फठा कुसाया जाता था केमार जब हम पार करते थे तो किनारे किनारे दूटू कोठरी होगी जिसमें आलू लासून गेहूं चाउर ये सब रखा जाता था फिर ऐसे चोखटा होगा पार करेंगे तो यहीं पर नल होता था नल सरकारी बाला नल नहीं है एठो लोहे का नल आता था पहले बड़ा सा अरे जो सनी देवल गदर पिक अईसे मतलब जो आज कर लोग जिम में मारते हैं न यह एक महीना चला लीजे बाईसेफ ट्राइसेफ फैर्स थाई वही सब बन जाता था अईसा नल होता था तो यहां पर नल होगा ठीक यहां समझें लेकिन हरपा सभेता में नल नहीं थे नल नहीं थे नल के स्थान पर मका में कुमा होता था क्या होता था कुमा उसके बाद बरामदा होता था और प्रतेक स्वारी आंगन होता था आंगन के चारों तरफ कम्रे होते थे पूर्वी दिसा में रसोई घर होता है ठीक है और पश्मी दिसा में सोचाले होता था हमारे क्यां सोचाले खेत में होता था इन इतने बिक्सित थे कि सोचाले उस समय भी घर में बनागे रखते थे तो मतलब हरपा सभिता के मकानों में मुख्यद्वार के बान आगन होता था आगन में कुए होते थे ठीक है जैसे सरवाधिक संख्या में जो कुमे मकानों में पाए गए है वो चनुदड़ों पाए गए है और सरवाधिक संख्या में कुमा जो मिला है वो मोहन जोद़ों से मिला है मतलब चनुदड़ों के प्रतेक मकानों में कुमे मिले है लेकिन सरवाथिक संख्या में जो कुमा पाया गया है, वो मुहंजोदरम पाया गया है, बताएंगे भी आगे लिखाएंगे, कुमा होता था, आंगन होता था, आंगन के चारो तरफ कमरे होते थे, और प्रतेक घर में 144 रस्वई घर की उत्तम विवस्था होती थी, अब नाली देखिए, हम लोगों के जब गवाँ में देखे होंगे, जो कुलिया होता है, कुलिया, इसे कुलिया, कुलिया बगल में एक बड़िस नाली जाती है, बड़िस नाली जाती है, हर घर की नाली इसी जाके मिलती है, बच्चे लाल के, छट्टे लाल के, गरो पाड़े के, ठी उसी नलिया में जाकर सभी की नाली मिलती थी और इनाली इसे जाए गड़हीं विरत रही भाच भाच ठीक तब भी उस गड़हीं में नहाने से विमारी नहीं हो देती यहाजकल लोग आरों का पानी पीते हैं गवाँ में आज भी चापकल का पानी भी आता हम तो आज वह इना कार हडपा सभिता की भी जो थी एक मुख्य नाली होती थी तो यह मुख्य नाली हो गई क्या हो गई यह मुख्य नाली हो गई और हडपा सभिता के प्रतेग मकानों की नालियां मुख्य नाली से मिली होती थी और यह सहर के बाहर फरक इतना था क्योंकि यह जल प्रबंदन जानते थे, जल का रिस्पेट करते थे, तो इस सहर के बाहर एक बहुत बड़े गढ़े में इकत्रित होती थी, जहां पर सुखता नुमक पदार्थ होता था, ताकि वो जल को सोख ले, पच्पन में जब हम लोग स्याही कलम से निकले लिखते थे, तो सुखता लिए रहते थे जल निकासन प्रणाली के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा ये बात को, हडपा सभ्विता, नगरिय सभ्विता से जादा, जल निकासन, प्रणाली के लिए प्रसिद्ध है, ठीक, तो कभी भी आपको पूछा गया, कि हडपा सभ्विता क्यों प्रसिद्ध है, तो पहला आप्शन नगरिय सभ्विता लिखा रहेगा, ठीक है, पहले आप्शन को छोड़ कर चौथे आप्शन पे भी जाने का सोचिएगा, नहीं तो गलत कर देंगे, चोंगा जैसा मुँ बन जाएगा, ठीक, तो ये थे हडपा सभ्विता के मकान, अब देखिए, सवाल जो पूछा जाता है, वो रेगुलर बेसिस पे नहीं पूछा जाता है, ठीक, वो अपवाद से पूछा जाता है, मतलब गौरभ पांडे भले कैसा चैप्टर पढ़ाया पिछले तेन दिन, जिसको बहुत लोगों ने नहीं देखा, क्योंकि उनके इस्तमाल का नहीं था, तो इसका मतलब ये नहीं था, कि गौरभ पांडे पढ़ा नहीं सकता है, ये पढ़ाता नहीं, भई, आपके काम करने था, आपने नहीं देखा, मैं तो मधिकाली नहीं उठा सकता था, सभी देखते, सभी को इंटरेस्ट आता, लेकिन मैं सुरुवात से सुरुवात करना चाहता हूं, और सुरुवात से सुरुवात जहां होती है, उसका अंद बड़ा लाजवाब होता है, तो वही हम कह रहे हैं, कि प्रसल जैसे हम लाख आ इसलिए कह रहा हूं, जैसे हम आपके लिए लाख होग चीज कर दे, पर कभी थोड़ा सभी मिश्टेक हो जाएगा हमारे पढ़ाने में, स्लिप आफ टंग हो गया अगर, तो आप तुरंत कमेंट पर कमेंट ठोक देंगे, कम्प्लेन करके, तो सवार भी जो बनता है, वही स से पूछा जाएगा, अपवात कहने का मतलब, ठीक है, अपवात कहने का मतलब कि जैसे, हरपास अभिता के मकान कितने भागों में थे, तो दो भागों में, सवाल पूछा जाएगा, कि कहां के मकान, कहां पहर तीन भागों में मकान पाए गए, हरपास अभिता की सड़कें, कच्ची इटों की थी, कहां पर पक्की इटों की पाई गई हडपास अभिता के मकान पक्की इटों के थे, कहां से कच्ची इटों के पाई गई हडपास अभिता का पश्मी टीला दुरीकृत होता था कहां का दोनों हिस्सा दुरीकृत होता था इस प्रकार का सवाल आपको पूछा जाएगा तो वही से सवाल आएगा अगली हेडिंग लगाए ले बाबू राजा अपवाद हडपा सब्वेता की सड़कें की नीटों की थी? कच्ची नीटों ठिक अलब यहाँ हडपा सब्वेता माने मैं particular साइट का बात नहीं कर रहाँ सिंदु घाटी सब्वेता बोल दरहां बहुत लोग कन्फुजी आजाएंगे सिंदु घाटी सब्वेता की सड़कें की नीटों की थी? कच्ची नीटों की लेकिन मोहन जोदुडों की सड़कें मोहन जोदुडों की सडके पक्की हिटों की थी और यहां से राजमार्ग सबसे लंबी सबसे चोड़ी सडक याद रखिएगा सबसे चोड़ी सडक जो है वो कहां से पाई गई है मोहन जोड़ों से जिसे राजमार्ग की संग्या दी है दी गई है यहां से राजमार्ग पाया गया है चले ठक गए याद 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 कहां गए सबसे चोड़ी सडक मोहन जोड़ों से मिली है जिसको राजमार्ग की संग्या दी गई पक्की इटों के पर पर काली बंगा के मकान कच्ची इटों के पाई गए है समझेगा पर काली बंगा के मकान एक चीज़ और आप से पूसरा जाता है अगर आपको मेरे साथ नोर्स बनाने में समझ्या होती है यह आपको बोरिंग लगता है आप नहीं चाहते हैं नोर्स बनाना तो हमें आप बता सकते हैं हम थियोरी भी समझा के निकल सकते हैं हमारा उससे ज्यादा समय बचेगा और हम ज्यादा पॉर्षन कंप्रीट कर ले जाएंगे ठीक लब ज्यादा पॉर्षन कम समय में कंप्रीट कर ले जाएंगे बता दिजेगा काली बंगा के मकान कच्ची इटों के पाए गए हैं इसके साथ साथ यहाँ पर अलंक्रित इटों के मकान मिले हैं अलंक्रित इटों के मकान मिले हैं अलंक्रित इटों के मकान कहने का मतलब इटों पर डिजाइन किया हुआ पहले ऐसे इटे आते थे गाउन दे हत में जिसमें इटो आजकल तो सब अपना नाम चाहत देते हैं राधा, स्वास्तिक, क्रिश, डिपल एस, तमाम चीज़े पहले क्या था कि इटो पर डिजाइन किया हुआ आता था ठीक है जैसे बहुत दोगों पुराला घर देखे होंगे तो जो बारजा होता था उसमें कॉनमिस्यू भग्मान, संकर भग्मान थी के विश्णू भग्मान लगाते थे वैसी तो यहाँ पर अलंगरी तीटों के मकान पाएगे लेकिन इसके अलावा सबसे पड़ी खास बात क्या है कि हडपा सभिता का कौन सा हिस्सा दुर्गी क्रित रहता था तो हडपा सभिता का केवल और केवल पश्मी हिस्सा दुर्गी क्रित रहता था लेकिन यह है काली बंगा काली बंगा का पश्मी हिस्सा ठिक और पूर्वी हिस्सा ये दोनों हिस्सा अलग अलग प्रकार के रच्छा प्राचीरों से घिरा हुआ था तो याद रखिएगा सभी सभ्यताओं में काली बंगा एक ऐसी सभ्यता है जिसका पश्मी हिस्सा भी और पूर्वी हिस्सा भी रच्छा प्राचीरों से घिरा हुआ है वो भी अलग अलग रच्छा प्राचीरों से घिरा हुआ है फोटू देखकर समझ जाए कोई हमारे घर का फोटू नहीं है काली बंगा का फोटू में समझ में आए आगे चली काली बंगा का पश्मी और पूर्वी टीला अलग अलग रच्छा प्राचीरों से घिरा था ठीक अब आते हैं हडपास अभ्यता के मुख्य खड़की दरवाजे कि धर खुलते थे मुख्य सड़क की तरफ लेकिन लोथल के मुख्य खड़की दरवाजे सरी गली की तरफ लेकिन लोथल के मुख्य खिड़की दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ खुलते थे तो अगला जो इंपोर्टेंट पॉइंट है वो क्या है क्या है लोथल के मुख्य खिड़की दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ खुलते थे एक चीज़ों कुछ किताबे कहती है कि लोथल का कोई भी हिस्सा दुर्गी करित नहीं था यह एकदम पूर्ण रूप से गलत है मैं आपको दिखा देता हूं लोथलो लोथलो दिखाए दीते हैं कहां गया लोथल का जो है लोथल का ठीक है लोथल का दोनों हिस्सा एक ही रच्छा प्राचेर से गिरा हुआ था उसका रीजन क्या था कि लोथल एक बंदर गा था ठीक आगे पढ़ाएंगे लोथल एक बंदर गा था तो उसको सुरक्षित रखना ही पड़ेगा नहीं तो ना वो दूसरे देश क्या रही है और इसे चोरहाम रेखिया क्यों उठाए लेगे तो तो यही कारण है कि लोथल का दोनों हिस्सा क्या था एक ही में था अलग अलग नहीं था और वो एक ही रच्छा प्राचिर से घिरा हुआ था अगर यह पूछा गया कि कहा का हिस्सा दुर्गी क्रित नहीं था तो याद रखियेगा कि चन्हु दड़ो का याद रखियेगा कि चन्हु दड़ो का कोई भी हिस्सा बुर्गी क्रित नहीं था और यहां पर कंगरा करीटों के मकान मिले हैं कि यहां पर में वक्राकर एटों के मकान मिले हैं वक्रा कार्मा ने बर्फी सेप के मकान पाए गया है मलब इटा बर्फी सेप का पाया गया है सेले स्क्रीन सॉट ले लीजे हडपा सब्विता से कितने प्रकार के मकान पाए गया है तो हडपा सब्विता से दो प्रकार के मकान मिले लेकिन धौला वीरा से तीन प्रकार का मकान पाया गया यह है धौला वीरा यहां से तीन प्रकार का मकान एक प्रकार का, दो प्रकार का और तीन प्रकार का ठीक, कित्ता हो गया, तीन तो कभी भी आपसे कोई पूछा कि कहां से तीन प्रकार के मकान मिले हैं तो धौला वीरा से और इनकी खास बात क्या है इनकी पास जल संरक्षन प्रणाली का भी विकास था ये साक्ष में बताऊं लुगाँ आप वाटर हार्वेस्टिंग करना ये अच्छे से जानते थे तो धौला वीरा से तीन प्रकार के मकान के साक्ष मिले हैं याद रखिएगा ठीक है अगले पेज़ पर चलते हैं धौला वीरा से तीन प्रकार के मकान के साक्ष पाए गए है अगला आते हैं हडपा सभिता अपने नगरी सभिता से जादा किसके लिए प्रसिद्ध है तो जल निकासन प्रानी के लिए लेकिन यहीं पर एक जगा है बनवाली यह है बनवाली, ठीक है यह अलग-अलग मत समझेगा, यह एक ही है, ठीक है यह पूर्वी हिस्सा है, यह पश्म हिस्सा है बनवाली से जल निकास देखाया, मार्टिन्स पानी निकारप बनवाली से जल निकासन प्रणाली का अभाव पाया गया जो कि एक बहुत बड़ा डिमेरिट है जब कि बनवाली जुह है ये संब्रिध लोगों का सहर था ठीक है तो बनवाली से जल निकासन प्रणाली का आप भाव पाया गया है चलिए, इस्क्रिन सोट लेए चलिए फिर आजी क्लास में इता ही, अज छोड़ी छोटी सी क्लास है, ठके लग रहे हैं बहुत जादा ठीक है, फिर अगली क्लास में, दो क्लास में अड़पा खतम हो जाएगा ठीक, फिर मिलते हैं किसी दिन मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ, तब तक के लिए आप लोग सहर का धिया रगए, मुस्कुलाते रगए, ठीक है ठीक है, लीस अब लोग क्या लगए घंब धन्यवाद, हम फिर मिलते हैं नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने इंस्टिट्यूट टार्गेट विदालों का उनलाइन ग्लासिज में, अब हम लोग एक नए लेक्चर के साथ फिर से प्रस्तावना की कुछ महत पूर्द बिंदों पर चर्चा करने आगे, याद करिए हम लोगों ने प्रस्ताव ना क्या है, इस पर चर्चा किया जाच चुकिया, क्या यह है, संभीधान का भाग है, अथवान नहीं है, इस पर एक केस हमने देखा था, केशवा अनंग, भारती बनाम केरल राज, जिसमें हम लोगों ने कहा, यह अभिन अथवा, महत पूर्द भाग है, हमने बहुत इसमें गहन चर्चा किया है, पिछले लेक्चर में, कि भाईया, यह महत पूर्द भाग है, भाग है, तो इसमें संसोधन भी किया जा सकता है, याद आया, फिर हम लोगों ने पढ़ा, कि अगर संसोधन किया जा सकता है, तो किन किन तत्मों को नहीं चुआ जाएगा, और पिछले लेक्चर पे, आधार भूत धाचे के सिध्धानत को हम लोगों ने देखा, बहुत ही गहान अध्यान हम लोग इस बिंदु पर कर चुके है, अब अगर बात करें, कि प्रस्तावना के कुछ महत पूर्द शब्द है, जिने हम भारत के लोगों ने सजा के रखा था, अपने भारत के समविधान के लिए और सोचा था एक बहुत ही अनोखा विक्सित और परिवर्तन सील समविधान देंगे, तो उसमें हम भारत के लोग सब्द की हम लोगों ने वी आख्या देखी, फिर हम भारत के लोग भारत को कैसा देखना चाहा रहे हमने ये देखा संपूर्ण प्रभुत्वर संपन पर लिया आपको याद होगा फिर हमने पढ़ा समाजवादी पंथ निर्पेच तथा लोकतंत डेमोक्रेट तक हम लोगों ने पढ़ लिया था पिछले लिक्चर में हम लोगों ने डेमोक्रेट तक पढ़ लिया था और डेमोक्रेट तक पढ़ने के बाद अब हम लोग कहां आए हैं अब हम लोग आ गए याद करिए प्रियम्बल हम भारत के लोग भारत को एक संपूर प्वगुत्व संपन समाजवादी पंथिनी पेच लोग तंत्रात्मक गड़ राज्य बनाने के लिए थाथ हम कहां आ गए गड़ राज्य में आ गए रीपब्लिक ये कहता है कि भैया गड़ राज्य क्या होगा कहा गया गड़ राज्य अथवा गड़ तंत्र उस राज्य को कहते हैं जहां पर राश्ट्रा ध्यक्ष निर्वाचित होने के लिए आप में योगिता होनी चाहिए कैसी योगिता होनी चाहिए आप आनुआंसिक या मनोनीत महीं हो सकते क्योंकि गड़ राज्य की इंगलिस है री पबलिक री और पबलिक सब्द इंगित करता है री मतलब बार बार पबलिक मतलब जनता यानी जनता द्वारा बार बार दोहराया जाना अरठाव भारत में राष्ट्रा ध्यच निर्वाचित होता है गणराज क्या काता है गणराज में जो गणराज का राष्ट्रा ध्यच होगा वो निर्वाचित होगा ना की मनोनीत अर्थात क्या होगा निर्वाचित होगा मनोनीत नहीं होगा इसका मतलब जन्ता अपने योग शासक का खुद चयन करेगी किसके द्वारा अपने निर्वाचन के द्वारा अर्थात भारत का राष्ट्रा ध्यच निर्वाचित होता है इसलिए भारत क्या है भारत एक गड़ राज्य है यह शब्द भारत के संविधान में गड़ राज्य सब्द फ्रांस के संविधान से लिया गया है कहां से लिया गया है फ्रांस के संविधान से लिया गया है और फ्रांस के संविधान में ये शब्द कहां से आया भाया 1789 की करांती से आया फ्रांस में ये शब्द 1789 की क्रांती से आया जिसे भारत ने कब लिया है भारत ने अपने यहां गड़राज के स्वरूप में इसको सामिल किया है जैसे ही सामिल किया तो क्या भारत आरंब से गड़राज बन गया बिल्कुल नहीं भारत 24 जन्वरी 1950 को गड़राज घोसित हुआ 24 जन्वरी 1950 को भारत क्या होता है गड़राज घोसित होता और इसी दिन से भारत एक ऐसा देश हो गया जो राष्ट्रा ध्यचिका निर्वाचन करने लगा और जहां पर राष्ट्रा ध्यचिका निर्वाचन होता है वही गड़राज होता है सबसे पहले गड़राजी आपको वैशाली में दिखेगा तक्षिसिला वैशाली में दिखेगा और वैशाली में पहली बार गड़राजी की पुष्टी आपको दिखती है हमने अब तक पढ़ा हम भारत के लोगों ने अपने भारत को ऐसा देखना चाहा अर्थात हमारे समझीधान में जो उद्देशिका कहती है उस उद्देशिका के तहट भारत की जनता ने पांच सरूपे में अपने भारत को देखना चाहा स्वंपूर्ण प्रभुत्व संपन स समाजवादी पंथनी पेच लोगतांत्रिक गर्राजी बनाने के लिए फिर क्या कहा कहा हमारी प्रस्तावन अथ्वा संभिधान बनाने का उद्देश क्या है उद्देश कहता है भारत के सभीग नागरिकों को कि मियाए दिलाना स्वातांत्रिता दिलाना और समानता दिलाना न्याए दिलाना स्वतंत्रता दिलाना समानता दिलाना ये क्या है ये हमारे जनता का जिनों ने संविधान बनाया है ये निर्मित करने का उद्देश ये है न्याय स्वतंत्रता समानता अर्थात हम भारत के लोग अपने भारत को संपूर प्रभुत्व संपन समाजवादी पंथ निर्पेच ल हैं तो सबसे पहले क्या देखे न्याय की इंग्लिश होती है जस्टिस होती है न्याय सब्द इंगित करता है जस्टिस को भारत के सम्धिधान में ये लेटिन भासा के जस्ट सब्द से मिला है जस्ट सब्द से मिलकर बना है जिसका अर्थ होता है जोड़ना जिसका अर्थ क्या होता है जस्ट का जोड़ना इस प्रकार आप कह सकते हैं न्याय का मुख्य उद्देश ही है समाज को जोड़ना समाज को जोड़ना भारत में कहा गया कि यह जो न्याई शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में दिखता है यह सोवियत संग से समाहित है कहां से प्रभावित है सोवियत संग से प्रभावित है और वही से लेकर इसे संविधान में समाहित किया गया है नियाई शब्देंगित करता है या अगर सवाल कभी आयोग में पूछा जाए कि भारत के सम्विधान में नियाई शब्द का प्रथम बार प्रयोग हुआ है केवल और केवल प्रस्तावना में ये सवाल कई बार पूछा गया और ये याद रखना आपका काम है कहां यूज हुआ है प्रस्तावना में और नियाई कैसा तो भारत के सम्विधान में प्रस्तावना तीन प्रकार के नियाई की बात करती है ये भी सवाल पूछा गया है कि प्रस्तावना में कितने प्रकार के नियाई का उनलेख किया गया है कहा गया तीन प्रकार के नियाई का उनलेख है कौन-कौन सा सामाजीक आर्थिक सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक नयाई की बात की गई है सामाजिक नयाई क्या कहता है या किसी भी द्यक्ति के साथ धर्म मूल वन्स जाति लिंग जन्मी स्थान भासा इनकी अधार पर कोई भेग बाउना करिये ये कौन बताता है ये भागतीन बताता है किसके रूप में बताता है fundamental rights के रूप में बताता है अर्थात मौलिक अधिकार के रूप में बताता है कहा गया किसी भी व्यक्ति के साथ भासा जाती धर्म लिंग इनके धर आदार पे कोई बहुत मत करिए समाजिक न्याई यही है कि सब को एक समान माना जाए सभी वर्गों को एक समान देखा जाए अर्थात समाज में उच नीच भेद भाव अस्प्रिश्टा इन सब को समाप्त किया जाए समाजिक न्याई पर सरवाधिक प्रभाव किसका दिखता है तो कहा जाता है समाजिक न्याई पर सरवाधिक प्रभाव डाक्टर भी आर अंबेटकर का दिखता है किसका दिखता है डाक्टर भीम राव अंबेटकर का दिखता है आर्थिक न्याई क्या कहता है आर सबी को उस प्रकार संसाधन मुहया हो कि उनकी दैनिक आवशक्ता पूर्ती हो जाए, यहां भी भेद भाव करके गवीबी, अमीरी, उच्च वर्ग, निम्वर्ग में बाट कर आर्थिक म्यायना किया जाए. इसकी पुष्टी कहां दिखेगी, इसकी पुष्टी आपको भाव 4 में दिखेगी, राज के नीति नीडेशक तक्त में दिखेगी, अनुछे 36 से 51 तक में दिखेगी, अर्था सब की निंतम आवशक्ता पूरी हो जाए, संसाधन का वितरन सरु समान में इस प्रकार कर दीजिए, सबकी दैनिक आवशक्ता और निंतम आवशक्ता पूरी हो जाए, मान लिया जाएगा कि इनके साथ आर्थिक न्याय हो गया, यह एक मात्र न्याय शब्द का प्रियोग्य प्रस्तावना में है, इसको अगर आप अन नेरु जी का सरवाधिक प्रभाव दिखेगा, अब राजनेतिक नियाय की बात कर लीजे, राजनीतिक नियाय क्या कहती है, यह भी भाग तीन को दियो तक मानती है, अनुछे दुन्निस, तीन सो पचीस और तीन सो चब्दिस, भाग तीन केवाल अनुछे दिनिस, अबाकी उस बाग में नहीं है, लेकिन इस बाग का दियो तक है, क्या कहती है, राजनीतिक नियाय कहता है, कि किसी भी व्यक्ति को, किसी भी पद पर, चुनाओं लड़ने कारिकार, अपनी स्वेक्षा से मत देने का अधिकार, किस के पास होता है, व्यक्ति के पास सुरच्छित होता है, और ये क्या बताता है, ये कहता है, राजनीतिक नियाय ये है, कि मेरा मत है, मैं किसी भी लोकपद पर खड़ा भी हो सकता हूँ, किसी भी लोकपद पर खड़े व्यक्ति को अपना मत दे सकता हूँ, ये मेरा मत है, अर्तात, राजनीति अधिकार ये, राजनीति नियाय कहता है, कि किसी भी व्यक्ति को, जन्म, मूल, वंस, जातिलिंग, जन्म इस्था हो जाता है इसलिए भारत में राजनीती आर्थिक एक साथ ही प्रक्रिया चलती है और यही कारण है कि राजनीती आर्थिक दोनों का समावेश भारत का समाजवाद दिखता है दोनों के समावेश कहां दिखेंगे भारत के समाजवाद में दिखेंगे हम यह आपको क्यों बता रहे हैं इसलिए बता रहे हैं कि जो जो चीजे आपको प्रस्तावना में दिखता है वो सारी चीजे सम्मिधान के अन्य भागों में कही न कही उपबंधित है और हमें पढ़ना होता है हमें पर्णा होता है circular हुआ राजमलितिक में आये अब देखिए उदेश से हमने क्या बताया था हमने बताया था उदेश से क्या है भारत के नागरीक को म्याय दिलाना स्वतांतरता दिलाना समांता तो अब किसकी बात कर ले भार्ती संविधान में प्रस्तावना में जो ये शब्द सामिल है स्वतंत्रता ये फ्रांस के संविधान से प्रेरित है ये फ्रांस के संविधान से प्रेरित है और भार्ती संविधान में कुल पाच प्रकार की स्वतंत्रता का वर्ण है भार्ती संविधान की देशिका में कुल पाच प्रकार की स्वतंत्रता का वर्ण और पाच प्रकार कौन है धर्म, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना भारती संविधान की प्रस्तावना में जो स्वतंतरता है वो मूलता फ्रांस के आदर्स संविधान से लिया गया है कहता है कि प्रतेक नाविरिकों को स्वतंतरता का अधिकार है कितने प्रकार की स्वतंतरता देता है पाच प्रकार की, क्या कहता है, कहता है आप क्या अधिकार है, आपकी स्वतंतरता है, आपके मन में जो विचार आए, वो विचार की आप अभिव्यक्ति कर सके, आपके मन में विचार आया, एक पार्टी A है, B है, C है, D है, आपको लगता है, कि B पार्टी अच्छा है, आपक उसको अभिव्यक्ति कर दिया सब के बीच कि मैं खुले तोर पर B party को समर्थन देता हूँ क्यों कि मेरा विश्वास मेरी धारणा उसमें बन गई मेरा विश्वास मेरी धारणा उसमें बन गई है और मुझे लगता वहां मेरी धर्म संस्कृति का सुरच्चा होगा इसलिए मैं उस B party को मानता हूँ आस्था रखता हूँ उसके प्रति उपासना रखता हूँ ये समझाने का तरीका था अर्थात पाच प्रकार की स्वतंत्रता आपको सम्विधान की प्रस्तावना देती है बासमझ में आ रही है और ऐसी स्वतंत्रता ऐसी स्वतंत्रता अंग्रेजी के लिबरल सब्द से बना है जो की लेटिन भासा के लिबर का रुपांतरण है लिबर का मतलब होता है प्रतिबंधों का अभाव बारती सम्विधान की प्रस्तावना स्वतंत्रता की बात करता है फ्रीडम की नहीं लिबर्टी की बात करता है फ्रीडम मतलब कहीं से कोई प्रतिबंध हो ही ना हो मैं इतना स्वतंत्र हूँ कि मेरी स्वतंत्रता से अगर आपकी स्वतंत्रता बाधित होती है तो मेरे उपर कोई अंकुस नहीं है मैं निरंकुस हो, मैं कुछ भी कर सकता हूँ सम्मिदान ने कहा ऐसा नहीं हो सकता मैं आपको पांच प्रकार की स्वतंतरता देता हूँ लेकिन मैं कहता हूँ प्रतिबंदों का अभाव का मतलब प्रतिबंद होगा जरूर पहुत नीन होगा आप सब करिए आप खुसी मनाईए गाना गाईए डीजे बजाईए सब लेकिन अगर आपके ऐसा कारी करने से आपके सामने वाले को परिशानी हो रही है तब आप पे थोड़ा सांकुस कि वही कारे करिए थोड़ा सा दीरे करिए सामने वाले को दिक्कत ना हो क्यों कि स्वतंत्रता का अधिकार उसके भी पास है यह किससे बना है यह लीबर शब्द से बना है और यह जितनी चीजे हमने अभी पढ़ा है विचार अभिव्यक्ति आप भी जानते हैं विचार अनुछेद 19 में समाहित है अनुछेद 19 में समाहित है विश्वास धर्म और उपासना भागतीन के अनुछेद 25 से 28 तक में समाहित है तो आपको लगता नहीं कि भारती संविधान की प्रस्तावना में जिन सब्दों का उलेक किया गया है उसकी व्याख्या कहीं न कहीं अन्य याद होगा समानता इक्वेल्टी समानता क्या कहा गया कहा गया व्यक्ति मानव है और मानव होने के नाते प्रतेक विश्व का व्यक्ति समान है कहा गया जब प्रकति नहीं इनमे व्यदभाव नहीं किया प्रकति द्वारा एक समान बनाया गया तो कोई भी सिद्धान, कोई भी नियम, कोई भी कानून, कोई भी मानो किसी में भेदभाव नहीं कर सकता इसलिए क्या करना चाहिए? संभिधान ने प्रस्तावना के माध्यम से समानता की बात की और कहा अनुछेद चौदा और सोला पुष्टी करते हैं हम थोड़ा थोड़ा आपको अनुछेद बता रहे हैं, बाकि जितना पढ़ेंगे, अभी तो हम सब का डिटेल पढ़ाएंगे, यह केवल और प्रस्तावना के जोदों सब्दों की ब्याक्या कर रहे हैं आप यह न सोचिए कि मुछेद चौदा नहीं पढ़ाया मैंने, मुछेद शोला यह आगे भाग तीन में आएंगे इसको पढ़ेंगे, लेकिन अभी केवल और केवल प्रस्तावना शब्दों की ब्याक्या हो रहे हैं क्या कहा गया, कहा गया कि भीया व्यति अथ्वा मानो भी सुका इसलिए समान है कि कि प्रकति ने किसी के साथ बेद भाव नहीं किया और सब को समानता का धिकार है, इसलिए औसर की समानता सब को मिलना चाहिए, मिसुन का और अनिवारे सिछा सब को एक समान मिले निसुल्क और अनिवार्य सिच्छा सबको एक समान मिले, जब सबको एक समान मिलेगा, तब क्या होगा? तब प्रतेक व्यक्ति, अनुछेट 16 क्या काता है? लोक नियूजर में उसर की समान था, अर्थार आपको हमने सिच्छित कर दिया, आरंभिक सिच्छा देखकर, उसके ब तो मैंने कहा कि ठीक है भईया, UPSC, UPSI Teaching यह एक्जाम निकला है, जो योग्य है, हमने एक योगिता निधारित कर दी, कि जो बीड है, वो इसमें एपलाई कर सकता है, जिसने ग्रेजुएशन किया है, वो इसमें एपलाई कर सकता है, हमने कहीं जाती धर्म नहीं बाटा, ज करें, आप सब एक समान फर्म फिल करतें, जिन में जो योगिता होती है, उस योगिता के दम पर व्यक्ति अपनी गरिमा बना लेता है, व्यक्ति अपनी गरिमा बना लता है, इसलिए समानता क्या देखाती है, समानता दिखाती है, कि भईया, नागरिकों को जो स्वेश्वत संत्रता समानता न्याय दिया जा रहा है क्यों दिया जा रहा है टाकी व्यक्ति की गरिमा बनी रहे है प्रस्तावना ने कहा प्रतेक मानों को गरिमा में जीवन जीने का अधिकार है मानव पसु नहीं है मानव क्या है मानव मानव है अर्थात दिचारों को जानता है और अप्मान सम्मान समस्ता है इसलिए अनुछे सत्रा कहता है अस्प्रिश्यता का उनमूलन करना चाहिए अनुछे तेज कहता है कि आप बेगारी ना कराएं बनुआ मजदूरी ना कराएं अनैतिक ब्यापार ना करें क्यूंकि वो मानों है चाहिए इस्तरी हो चाहिए पुरूस हो चाहिए दास हो चाहिए गुलाम हो वो सब मानों और मानों के साथ गरिमा में जीवन जीने का अधिकार होता वो होना चाहिए तो क्या किया गया कहा गया कि आपको हम समानता देते हैं आपको हम स्वतंत्रता देते हैं आपको हम म्याय देते हैं ताकि आप अपने गरिमा को बना सके गरिमा में जीवन जी सके और इसको करते हुए आप जब ऐसी प्रतिभा पा जाते हैं आपको स्वतंत्रता मिली प्रस्तावना ने दिया संविधान ने दिया समानता दिया नाय दिया जब यह दिया तो आपकी गरिमा में ब्रिद्धी हुई और जब आपकी गरिमा में ब्रिद भारत की एकता अखंडता बनी रहनी चाहिए अर्थात हम आपको समानता स्वतंत्रता न्याय दे रहे हैं इसका मतलब आप छेत्रवाद धर्मवाद जातिवाद इन सब से उपर उठकर भारतिय बने और जब आप भारती बनेंगे तो आपके मन में कभी भी देश को खंडित करने की भावना नहीं आएगी आप जिस समाज में होंगे उस समाज के गरिमा में समान को ध्यान रखेंगे इसलिए प्रस्तावना ने आपको ये सब दिया अर्थात हम भारत के लोग भारत को एक संपूर प्रभुत्व संपन समाजवादी पंथ निर्पेच लोगतंत्रात्मक गरराजी बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक राजनेतिक न्याय दिलाने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राश्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए तो बंधुता तो अपने आप बर जाएगी जब आप छेत्रवाद का नाम में ही लेंगे बंधुता तो तब ही बर जाती है जब आप हम भा के लोग कह देते हैं बंधुता बढ़ाने के लिए फिर क्या सब्दा आता है द्रिड संकल्पित होकर अपने इस संविधान सभा में आज तारिक 26 नवंबर 1949 मित इमार्ग शीष सुत्ल संपती संबत 2000 छेद्वारा इस संविधान को अंगी कृत अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं कहा गया कहा गया कि नहीं आत्मर्पित करते किसे ने कहा भारत की जन्ता ने कहा किसी कहा खुद से कहा सब संविधान सवा में बैटे अपने लोगों से कहा कि हम लोग क्या करेंगे 26 मॉंबर 1949 इस वी को मिति मार्ग शीष सुत्ल सक्तमी को संबत 2000 के माधियम से क्या कर रहे हैं इस संबिधान सबा में आज अपने संबिधान को अंगी कृत अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं यही कारण है कि 26 मॉंबर 1949 को विधी दिवस के रूप में गोसित किया गया विधी अथवा संबिधान दिवस के रूप में गोसित किया गया और यह बहुत बड़ी तारीक थी यह बहुत बड़ी तारीक थी जिस तारीक को संबिधान की प्रस्तावना को क्या किया गया adopt किया गया, स्रिकार किया गया किस ने किया, भारत की जंता में किया, किस ने किया, संविधाल सभा में किया, किस के माध्यम से किया, खुद के बनाए गए नितिनियमों के माध्यम से किया clear हुआ, तो ये प्रस्तावना था, इसी प्रस्तावना को इसी प्रस्तावना को कुछ विचारकों ने जन्म कुंदली कहा है क्या कहा प्रस्तावना संभिधान की जन्म कुंदली है अब देखिए अब अगर बात करें इसका मतलब हमें किसको पढ़ना है हमें विचारकों को पढ़ना है क्या कह रहे है क्या कह रहे है प्रस्तावना संभिधान की जन्म कुंदली है प्रस्तावना संभिधान की जन्म कुंदली है क्लियर हुआ अर्णेश्ट बारकर कह रहे है प्रस्तावना विद्धावस्था का प्रलेख है प्रस्तावना विद्धावस्था का प्रलेख है डाक्तर सुभास कस्यप कह रहे है संभिधान अगर शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा है संभिधान अगर शरीर है तो प्रस्तावना क्या है प्रस्तावना उस सरीर में निवास करने वाली आत्मा है बहुत पूछा जाता है ये सवाल आयोग द्वारा ये जरूर पूछा जाता है किसमें क्या कहा ठाकुर्दास भारगव प्रस्तावना प्रस्तावना संभिधान की कुँजी नोट है अब जब भी देखेंगे आप पाएंगे कि वास्तों में प्रस्तावना इतनी महत्वपूर थी जिस पर विचार को ने अपने विचार भी दिये संभिधान में बाताएं जो भी थे वो इस समस्या को जानते थे और लगातार उनमें दिवाद हो रहा था कि इसे संभिधान का बारत कैसे माना जाए कैसे बनाया जाए सब करके इन्होंने देखा नजाने कितनी बार वाद लाके देखा और फिर भारत की सम्मिधान में इतिहास में वो स्वाडिम पलाया जब केश्वान अंदभारती बना केरल राजी आया इसने क्या किया सारे मिथ्या सारी समस्याओं का निराकरण करते हुए कुछ महत्वपूर निड़े दिये जो क्या करता है जो सम्मिधान पर एक सकारात्मक प्रभाव दिखाता है किन्तु इतना सब होने के बाद में आखरी में इतना जरूर याद दिलादू आपको और आप याद रखिएगा वाद योग नहीं है बात समझ में आई यह क्या था यह भारत के सम्मिधान की प्रस्तावना था जिसको हम लोगों ने सारे चरण को आराम से देखा और एक एक फैट पर हम लोगों ने चर्चा किया तो अब हम लोग फिर क्या करेंगे फिर हम इतने इंपोर्टेंट फैक्ट के साथ हम लोग आपके साथ हैं और यही आशा उन्मीद है कि आप इसको इतनी ही गहनता से अध्यन करके खुद में समाहिक कर रहे होंगे यह सब खासतर से मैं प्रस्तावना की बात करूं आयोग का ऐसा कोई एक्जाम नहीं होगा जहां आप आपके सामने खड़ा होगा तो मिलते हैं नेक्ट मिक्चर में आपके में रहें पढ़ते रहें इस इस रिंकला में साथ रहें और एक एक टापिक को समझ के खुद में उतनी गहनता ना है थैंक यू सो मस्ट थैंक यू आल